डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इस संविधान को नहीं लिखते थे तो इस जाटव समाज को, अनुसूचित जाति को कोई नहीं पहचानता। योगी और मोदी जी ने कुछ नहीं कहा किया है। जब हमारी बहन मायावती थी उस समय हमारे पंद्रह सौ रुपए थे, पंद्रह सौ से हमारे एक बार में ही तीन हजार, साढ़े तीन हजार रुपए हुए। कि जब योगी सरकार हुई केवल हमारा हजार रुपए बढ़ाए, साढ़े चार हजार रुपए में हम क्या घर चला लेंगे, कि क्या कर लेंगे, अपने बच्चों को पढ़ा लेंगे कि अपना पेट भर लेंगे। जब दलित समाज की जब बारात चढ़ती थी तो जो ब्राह्मण समाज के लोग थे तो वो ये कहते थे कि ऐसी बारात नहीं चढ़ के आनी चाहिए गाँव में, जो हम, जो हमसे अच्छी तरह चढ़े।
इसीलिए कहते हैं ना कि बाबा भीमराव अंबेडकर जो कर रहे हैं उन्होंने करके गए हैं, वो अब तक चलता रहेगा हमेशा। उनका नाम अमर है तो अमर ही रहेगा। सिटियों में और शहरों में पहुंच जाते हो तो वहाँ पे हर चीज़ की तुम्हें सुविधा मिल रही है। वहाँ पानी भी नहीं है बच्चों के लिए ढंग से, कुएं पे से भर भर के लेके आते थे, हैं खारा पानी तक अभी तक चल रहा है।
lallantop chunav yatra पावर्ड बाय मंगलदीप। प्रार्थना की महक, प्रार्थना के बाद भी।
प्रार्थना की महक, प्रार्थना के बाद भी।
में गए थे हम लोग।
आप लोग किसकी रैली में?
हाँ बीजेपी की में।
अच्छा, कैसे गई थी आप लोग, किस किस साधन से गई थी?
आंगनबाड़ी में है, सुपरवाइजरों की तरफ से गए हुए थे।
आंगनबाड़ी में सुपरवाइजरों की तरफ से गई।
हाँ।
क्या ड्यूटी लगी थी?
नहीं, वैसे एक दिन की छुट्टी नहीं मिलती है। आज सुपरवाइजर ने ये बोला कि आपको छुट्टी नहीं मिलेगी, चाहे किसी के घर में शादी हो, चाहे पार्टी हो, चाहे कुछ भी हो, आज तुमको वहाँ पर जाना जरूरी है। क्या कहाँ पर? हमने कहा मैडम कहाँ पर जाना है? अरे यहाँ पर आइए खंदौली। मैंने किस उसे आप बुला रही हैं, आप बता तो दो। कि नहीं नहीं तुमको आना है यहाँ बस से और कोठी मीना बाजार जाना है। जब वहाँ पर हम पहुँचे तो बीजेपी की वहाँ पर वो हो रहा था हल्ला गुल्ला। हमने ये सोचा यहाँ तो भाजपा का सरकार है, यहाँ क्या है। तो वहाँ जाके देखा तो नरेंद्र मोदी और योगी जी आए थे। हमने कहा यहाँ तो सारा भसड़ है, यहाँ तो कुछ नहीं है, ये तो महंगाई का सारा वो है। ये बताओ कि यहाँ ये बीजेपी सरकार है तो किस इस सरकार ने किसी दलित को या किसी पिछड़ी महिला को कुछ साधन दिया है? ये कहते हैं।
क्या नाम है आपका दीदी? दीदी का नाम क्या है आपका?
मेरा नाम है ललतेश।
ललितेश, ठीक।
हाँ, मैं आंगनबाड़ी में हूँ।
अच्छा, बताइए बताइए, बात बताइए।
तो मैं ये कहना चाहती हूँ, जो गरीब महिलाएं हैं उनको इस सरकार ने कुछ दिया है? नहीं दिया है। क्यों? एक उनका यही है तोहफा कि हमने राशन कार्ड बनवा दिया है, राशन दे रहे हैं। राशन में क्या दे रहे हैं? चावल दे रहे हैं। बताओ ये क्या राशन है? हम्म, चावल चावल खा खा के इंसान बीमार हो रहा है, किसी कुछ हो रहा है, कुछ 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 हो रहा है, गेहूं भी नहीं मिल रहा है, हैं? बाजरा बाजरा इस गर्मी में कौन खा रहा है? सरकार इस गर्मी में बाजरा दे रही है तो इस गर्मी में बाजरा कौन खा रहा है, ये बताइए।
बाजरा जो मिलता है, जो बाजरा जो मिलता है सरकार से, क्या करते हैं चाची आप लोग उसका जो बाजरा मिलता है?
बेच देते हैं, बेच देते हमें तो मिलती ही ना।
हाँ? नहीं, बाजरा बेच देते हैं,
और का बेच देते।
क्या घर में इस्तेमाल नहीं होता?
अब का जा रहे हो तो हुए इस्तेमाल, अब गर्मी में कौन खावे।
कि गर्मी में कौन खावे? हम्म।
हाँ?
भैंस भी तो नहीं खाएंगे गर्मी में। भैंस वो गर्मियों में इस समय कैसे खा लेंगे ये बताओ। गर्मी इस समय पड़ रही है तो वो कैसे खा लेंगे भैंस भी? क्या करेंगे बाजरे का हम लोग हैं? कोई अच्छी चीज़ तो दिखलाए।
अगर रोज़गार दिया जाए तो इससे तो अच्छा शिक्षा भी दी गई और इससे राशन भी
यही तो बच्चों की।
जब रोज़गार नहीं है तो शिक्षा कहाँ से मिले?
ले सकते हैं। अगर रोज़गार नहीं है तो कुछ भी नहीं है। सबसे मेन चीज़ है रोज़गार। रोज़गार से इंसान शिक्षा भी लेगा, राशन पानी भी, सब घर का खर्चा आराम से चला सकेगा। राशन से क्या बस वो उसको गैस भी चाहिए उसके लिए। खाली राशन राशन
आप भी आ,
राशन से क्या हो जाएगा?
को थोड़ी ना कोई खा लेगा, राशन के लिए तो सब कुछ चाहिए ना।
आप आप, आप आंगनवाड़ी में आप भी आप भी कहीं रैली में?
हाँ गए थे।
आपको आपको ज़बरदस्ती भेजा गया था?
हाँ और क्या, सबको ऐसे ही बुलाया था।
हमको तो ये हमारी तो इच्छा नहीं थी जाने की।
और आपके ऐसे कितने लोग थे वहाँ पे?
थे तमाम करीबन
बहुत सारी सारी ब्लॉक की थी।
सारे ब्लॉक के लोग आए।
हाँ खंदौली ब्लॉक की सारी है आंगनबाड़ी की।
हमारे साथ में तो ये योगी और मोदी जी ने कुछ नहीं कहा किया है। जब हमारी बहन मायावती थी उस समय हमारे पंद्रह सौ रुपये थे। पंद्रह सौ से हमारे एक बार में ही तीन हज़ार, साढ़े तीन हज़ार रुपये हुए। उसके बाद में अब योगी, जब योगी सरकार हुई भाजपा की, तो केवल हमारा हज़ार रुपये बढ़ाए। बताओ ये क्या है? साढ़े चार हज़ार रुपये में हम क्या घर चला लेंगे, कि क्या कर लेंगे? अपने बच्चों को पढ़ा लेंगे कि अपना पेट भर लेंगे?
क्या क्या करना पड़ता है आंगनवाड़ियों आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को? काम क्या क्या करना पड़ता है?
अरे बच्चों का वजन, जीरो से पाँच साल के बच्चों का वजन लेना पड़ता है, गर्भवती धात्री को डील करना पड़ता है, राशन भी बांटना पड़ता है, जो टेक होम राशन आता है उसको भी बांट बांटते हैं, और तीन से छः वर्ष के बच्चों को हम शिक्षा भी देते हैं, जानकारी भी देते हैं।
अच्छा।
अब ऑनलाइन का काम भी करा दिया गया है, जैसे हेड मास्टर वगैरह करते हैं वो भी काम हमसे ही सारा ऑनलाइन का काम कराया जाता है।
ऑनलाइन का भी काम सब आपको लोग करवाया।
ऑनलाइन का काम भी आंगनबाड़ी से ही कराया जाता है
अच्छा।
जितना।
सरकार देने के लिए तो कुछ भी नहीं है, ना के बराबर पैसा दे रही है। बताओ ये तो जब कहीं पर मजदूरी करने मजदूर जाएगा तो उसको भी तो साढ़े तीन सौ रुपये डेली पर डे मिल रहे हैं। हमारे आंगनबाड़ी को क्या मिल रहा है?
अच्छा। अब आप तक आप लोग इस बातचीत से समझ गए होंगे कि इस समुदाय, जिस समुदाय के लोगों से हम बातचीत कर रहे हैं, महिलाएं हैं और ये दलित समुदाय की महिलाएं हैं। हम Agra में हैं, जो एक लोकसभा की सीट है जो अनुसूचित जाति के लिए सुरक्षित है, रिजर्व सीट है। और नगलाजार गांव में जिसमें हम हैं, ये वहाँ की महिलाएं हैं। नगलाजार गांव दलित बहुल गांव है और जाटव गांव है। आप मैंने अगर देखा तो बोर्ड पे भी लिखा हुआ है the great Jatav करके बोर्ड लिखा है। किसने लिखा था? ग्रेट जाटव का मतलब क्या होता है, कौन बताएगा?
मतलब महान होता है, महान जाटव सबसे अधिक उसमें।
जाटव महान है, ये कहने का मतलब।
हाँ महान जाटव।
सबसे ज़्यादा जाटव को ही जानकारी होती है।
हाँ,
जब हमारे जब हमारे अनुसूचित जाति जो हमारे
शेड्यूल
हाँ इस कास्ट के जब हमारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, जब उन्होंने ये संविधान लिखा था तो ये संविधान की सारी जानकारी हमारे जाटव भाइयों में है।
अच्छा, इसलिए ग्रेट जाटव कहते हैं।
जी।
और अभी मैं बहुत सारे आदमियों से बात कर रहा था तो वो ये कह रहे थे कि आ, आ, यो वो ये बात कह रहे थे कि बौद्ध धर्म अपनाओ और हिंदू धर्म मत, हिंदू धर्म तो ब्राह्मणों का बनाया हुआ है, ब्राह्मणों के लिए बना है, अभी वो ये कह रहे थे। तो जाटव लोग जो हैं वो हिंदू धर्म फॉलो कर रहे हैं कि बौद्ध धर्म फॉलो कर रहे हैं, क्या है सही सही मतलब मुझे पता नहीं, इसलिए मैं जानना चाह रहा हूँ।
हम तो बौद्ध धर्म कर रहे हैं ना, बौद्ध धर्म से ही हैं।
आप बौद्ध धर्म से?
हाँ, बौद्ध धर्म।
बौद्ध धर्म में क्या क्या करना होता है दीदी?
बौद्ध धर्म में क्या करना होता है, जैसे कि अम्बेडकर ने, अम्बेडकर बाबा जी वो थे, बाबा साहब, उन्होंने संविधान के ज़रिए नारी को आ, सारी सुविधाएँ दी हैं और बाहर निकलने के लिए सिखाया है, सशक्त किया है। संविधान के द्वारा ही आज ये लेडीज़ जो हैं आगे बढ़ पाई हैं, संविधान के द्वारा ही।
संविधान के द्वारा।
जी।
और बौद्ध धर्म में क्या आप लोगों को व्रत व्रत रखना पड़ता है? जैसे नॉर्मल होता है, हम लोग देखते हैं हिंदू धर्म में महिलाएं करवा चौथ का व्रत रहती हैं या कोई से गणेश चौथ का व्रत रहती हैं, या कभी-कभी होता है ना कई सारा व्रत व्रत होता है, सोमवार का, नवरात्र का, तो आप लोग ये त्योहार मनाती हैं दीदी?
मनाते हैं।
मतलब क्योंकि बौद्ध कोई ये पूछेगा कि बौद्ध धर्म है तब भी ये त्योहार मनाती हैं?
हाँ मनाते हैं, बौद्ध धर्म में भी है तभी मनाते हैं।
तब भी मनाती हैं, क्योंकि अभी सब कुछ चल जाता होगा मेरे ख्याल से ऐसे।
हाँ चल जाता।
के ऊपर है जो मनाते ही हैं तो ये तो अपने पति के ऊपर है, ये करवा चौथ मनाती हैं तो और का।
पति के ऊपर।
हम्म जब मनावती हैं।
अब आप लोग बताइए। हाँ,
अगर यदि हमारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इस संविधान को नहीं लिखते थे तो इस जाटव समाज को, अनुसूचित जाति को कोई नहीं पहचानता, ना कोई भी। जहाँ कहीं भी खड़े हो जाते जब ब्राह्मण जाति में, तो वो जब उस समय जब संविधान नहीं लिखा था, जब हमारे अंबेडकर बाबा ने, तो उस समय जिस जगह से अनुसूचित जाति वाले लोग निकलते थे तो बहुत नीचा देखना पड़ता था, स्कूल में पढ़ाई के लिए पीछे पड़ना पड़ता था, हैं, पानी पीने के लिए कुओं पे नहीं जाने देते थे, नलों पे नहीं जाने देते, बहुत वो थी। आज हमारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इतना किया है कि जो हम समाज में बैठकर बात कर लेते हैं।
और क्या जानती हैं आप लोग अंबेडकर के बारे में? बताइए, जो जो कहना है बताइए, जो भी कहना हो, जो मुझे सही गलत थोड़े है इसमें कुछ, आपको जो कहना हो कहिए। अंबेडकर जी के बारे में और क्या कहेंगी आप? मैं क्या कह के बुलाऊं? मैं जब मुझे जब मैं वीडियो करता हूँ ना, तो मैं जब बोलता हूँ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ठीक है, तो तो हाँ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जब बोलता हूँ तो बहुत सारे लोग हम लोग को वीडियो में आके बोलते हैं कि नहीं नहीं डॉक्टर मत बोल, डॉक्टर भीमराव मत बोलिए, आप बाबा साहब बोलिए। तो मैं क्या बोलूँ उनको, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर बोलूँ या बाबा साहब बोलूँ? आप लोग बताओ ना। आप लोग, मैं बोल सकता हूँ बाबा साहब बोलूँ तो?
डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हुए ना, डॉक्टर
बाबा साहब भी बोल सकते
बाबा साहब भी बोल सकते हैं, हाँ कोई गलत नहीं।
दोनों में कोई गलत नहीं है। बाबा साहब ने और क्या किया?
बाबा साहब ने शिक्षा पर जोर दिया, शिक्षा के कारण ही हम यहाँ तक पहुँच पाए, सबसे ज़्यादा शिक्षा पर, और शिक्षा पर जोर देना चाहिए। अगर शिक्षित है तो वो हर मुकाम पर पहुँच सकता है।
हम समाज में बैठ के बराबर में दलित और ब्राह्मण के बराबर में बैठ सकते हैं, इतना हमारे साथ बाबा साहब ने कहा किया है। पढ़ाई बैठ सकते हैं।
दलित और ब्राह्मण साथ में बैठ सकते। क्या ब्राह्मण जो है वो दलित के साथ बैठना चाहता है आज?
हाँ, अब तो बैठना चाहता है। क्यों?
ब्राह्मण बैठना चाहता है?
अब बैठना चाहता है, अब तो, अब तो बैठते हैं,
हाँ, बैठते भी हैं।
बैठते भी हैं।
अब बैठते हैं।
अब कोई भी सरकार आए, मतलब पहले रोजगार या शिक्षा पर, इन दोनों पर तो जरूर देनी चाहिए। रोजगार होना चाहिए और शिक्षित होनी चाहिए।
ये ब्राह्मण समाज तो खाली संविधान से नीचे निगाह कर लेते हैं कि संविधान बाबा साहब अंबेडकर ने जो दलित समाज के थे उन्होंने लिखा, बताओ ये कितना वो है। और इन्होंने पढ़ाई की, यहाँ पर उन्होंने अपना परिवार भी नहीं देखा पढ़ाई के आगे, तो ये सबसे आगे सब सब यहीं पर दलित जो ब्राह्मण समाज है वो सारे सब नीच इसी जगह देखते हैं कि अब ये देखो बाबा साहब ने कितना किया है कि दलित समाज के बच्चे आगे बढ़ रहे हैं, नौकरी भी कर रहे हैं और पढ़ भी रहे हैं, लिख भी रहे हैं। इतना अधिकार हमारे बाबा साहब ने ही दिया है हमको।
अच्छा, अब हम लोग जो सुनते थे कहानी, अभी भी कई सारी खबरें आती हैं कि दलित जो दलित जो लड़का है वो उसकी बारात जा रही थी तो घोड़ी पे नहीं गया, घोड़ी पे जा रहा था तो लोगों ने उतरवा दिया घोड़ी से, फिर पुलिस की कस्टडी में बारात गई। ठीक है, आप लोग भी खबर सुनते होंगे कि दलित को घोड़े पे चढ़ के बारात नहीं निकालने दिया गया। ठीक है, क्योंकि कुछ लोग, कुछ जातियों ने बोला कि नहीं दलित घोड़े पे चढ़ के हमारे गांव से नहीं जाएगा, इस तरह की फालतू बात की जा दूसरी जातियों ने। ठीक है, मैं ये पूछ रहा हूँ, क्या आप लोगों ने इस तरह की घटनाएं कभी देखी हैं अपने जीवन में कि किसी ने ये बोला हो कि नहीं हम आपके यहाँ खाएंगे नहीं, आपके साथ पानी नहीं पिएंगे?
हाँ, पहले कुछ दिन पहले कुछ दिन पहले ऐसा होता था कि जब दलित समाज की जब बारात चढ़ती थी तो जो ब्राह्मण समाज के लोग थे तो वो ये कहते थे कि ऐसी बारात नहीं चढ़ के आनी चाहिए गांव में, जो हम जो हमसे अच्छी तरह चढ़े।
मतलब हम लोग अच्छी तरह से बारात नहीं निकलनी चाहिए।
नहीं, नहीं निकलनी चाहिए।
ये आपके आपने आपने देखा था पहले,
पहले था, हाँ पहले था, अब अब नहीं है, इस समय नहीं है।
अभी बहुत से गांव ऐसे पड़े हुए हैं जो अभी ऐसे बहुत से गांव पड़े हुए हैं जो वहाँ पे बारात नहीं चढ़ पाती हैं समाजों में। कहते हैं ना अपनी जाति के लेकर छोड़ते हैं उन पे, और दूसरे उनमें जो जाटव लोग हैं उन को तो बिल्कुल ही घास पूरा समझते हैं एक तरीके से लेकर।
पूरा घास फूस समझते हैं।
हाँ बिल्कुल घास पूरा समझते हैं। ऐसे ऐसे पड़े हुए हैं गाँव, तुमने देखे नहीं है बहुत सारे जो कि Bihar Bihar में पड़े हुए हैं, वहाँ लाइट भी नहीं है, कोई चीज़ की सुविधा नहीं है, शिक्षा की सुविधा है, तो उन बच्चों को क्या एक उसमें मिलती है? कुछ नहीं मिलता उन्हें। और लेकिन आज हमारे जहाँ जो छोटे छोटे शहर सिटी में पड़ गए हैं शहर, तो उनमें तो मिल रही है शिक्षा। जो गाँव में वहाँ पे शिक्षा कहाँ मिल रही है? कितनी कितनी दूर बच्चे पढ़ने जा रहे हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं। कभी किसी ने सोचा है इसके बारे में? किसी ने नहीं सोचा है। हम लोग तो सिटी में रह रहे हैं तो हमें मालूम है कि हम बच्चे हमारे पढ़ लिख के आएंगे। गाँव में किसी ने सोचा है इस बात के लिए? कभी नहीं सोचते हैं। इसीलिए कहते हैं ना कि बाबा भीमराव अंबेडकर जो कर रहे हैं उन्होंने करके गए हैं, वो अब तक चलता रहेगा हमेशा। उनका नाम अमर है तो अमर ही रहेगा। समझ के
संविधान अमर रहेगा।
कहते हैं अमर है वो अमर ही रहेगा।
अमर था, अमर है, अमर रहेगा।
रहेगा।
अमर था संविधान, अमर था, अमर है, अमर रहेगा।
सरकार है भाजपा सरकार के बदले चाहे कोई भी सरकार आ जाए, इस सरकार में तो मजदूर को मजदूरी भी अच्छी तरह नहीं है और महंगाई पर महंगाई चल।
क्योंकि सिटियों में तो आप लोगों ने यहाँ पे चले आ रहे हैं, और गांव में तुम कभी भी नहीं गए होंगे। गांव में कभी लोग गए हैं तुम लोग बाहर? जो गांव पड़े हुए हैं बेड़, वहाँ कभी गए हैं? वहाँ के जाके पूछ के देखो जनता से, वहाँ वो कैसे रह रही हैं, कैसे कर खा रही हैं, नहीं मालूम है। उनके बच्चे पढ़ भी नहीं रहे हैं, उनके बच्चों के तन पे कपड़े भी नहीं है, खाना भी नहीं मिल पा रहा उन बच्चों को। सिटी में राशन में क्या मिलता है? कुछ भी नहीं। राशन दे दिया, भर गए घर, घर में ऐसा कुछ मिलता है? कुछ नहीं है। इसीलिए कहते हैं ना कि पहले यहाँ से सिटियों में से निकल के तुम गांव में जाओ, गांव में देख कर आओ उनकी स्थिति क्या है इस समय। ये कभी आप लोग गए देखते नहीं हो। सिटियों में और शहरों में पहुंच जाते हो तो वहाँ पे हर चीज़ की तुम्हें सुविधा मिल रही है। वहाँ पानी भी नहीं है बच्चों के लिए ढंग से, कुएं पे से भर भर के लेके आते थे हैं, खारा पानी तक अभी तक चल रहा है। मथुरा में जाके देखा कितना खारा पानी चल रहा है, मीठा पानी पीने के लिए भी नहीं है, और ना ही पढ़ाई के लिए शिक्षा है। इतनी इतनी कह के किलोमीटर वहाँ जाते हैं पढ़ने के लिए बच्चे, क्योंकि हम लोग वहाँ पे पढ़े हुए हैं। हम लोग वहाँ से निकल के तो हमारे पापा ने शहर में आके मकान लिया था कि वहाँ पे बच्चे पढ़ सके। इसीलिए कहते हैं यहाँ से निकल के तुम गांव में जाओ, गांव की जनता से पूछो कि ये सब को क्या रहा है, कि यहाँ पे सिटियों में कुछ नहीं रखा है।
हाँ। हम्म। जी।
निकलो घर से बाहर।
आ,
सबसे ज्यादा की बात दूसरी सरकार।
जी। तो दलित महिलाएं हैं ये नगला जार की, जो अपने अपने हिस्से की समझदारियां हमसे शेयर कर रही थी। हम इन्हें बिना किसी फ़िल्टर के आपके बीच लेकर आ रहे हैं। इस वीडियो में कुछ कट्स देखने को मिले मिले होंगे, तो वो स्लग पॉइंट्स थे जहाँ पे लोग चुप हो गए थे, जहाँ पे कैमरा कुछ प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर रहा था, जहाँ पे माइक प्रॉपरली फंक्शन नहीं कर रहा था। तो मैं उन कट्स का अभी भी आपको अभी आपको सफाई अभी सफाई दे दे रहा हूँ। बाकी ऐसी रिपोर्ट्स हम जारी रखेंगे, ऐसी बातचीत हम जारी रखेंगे लल्लनटॉप के दूसरे शहरों से, दूसरे माध्यमों से और दूसरे दूसरे तरीक़ों से।
चुनाव यात्रा जारी रहेगी। मैं हूँ सिद्धांत और कैमरे के ऑडिट पे हैं Vijay और lallनटॉप आप देख रहे थे। बहुत बहुत शुक्रिया।